नमस्कार दोस्तों, तुलसी के धार्मिक महत्व के बारे में हर कोई जानता है। इसके बावजूद भी तुलसी को लेकर अनजाने में हमसे कई गलतियां हो जाती हैं, जैसे कि बहुत कम लोगों को रामा और श्यामा तुलसी में अंतर पता है, इसलिए वो कोई तुलसी भगवान को अर्पित कर देते हैं। यहाँ तक कि घर में किसी भी दिशा में तुलसी का पौधा लगा देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। इस वीडियो में अपने एक्सपर्ट से यही जानेंगे कि कौन सी तुलसी किस दिशा में लगानी चाहिए और कौन से भगवान को अर्पित करना चाहिए।
नमस्कार। आज जिस चीज़ पर मैं चर्चा करूंगा वह होगी तुलसी। तो आज मैं शास्त्रों के माध्यम से आपको ये बताना चाहूँगा कि तुलसी कितने प्रकार की होती है। तो तुलसी शास्त्रों के अकॉर्डिंगली दो प्रकार की होती है, एक rama tulsi और दूसरी shyama tulsi. जो rama tulsi होती है वह आपको हर घर में देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इसका रंग जो होता है वह हरा होता है। और जो shyama tulsi है वह सांवले रंग की यानी कि काले रंग की होती है, जो कि आपको हर घर में नहीं दिखेगी, यानी कि ये बहुत ही दुर्लभ होती है। जो shyama tulsi होती है वह कृष्ण देव को बहुत ही पुरानी, बहुत ही प्यारी, जो shyama tulsi होती है वह कृष्णा को बहुत ही ज़्यादा प्यारी होती है। और जो rama tulsi होती है वह भगवान विष्णु को बहुत ज़्यादा प्रिय होती है। तो अगर आप भगवान विष्णु को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आपने तुलसी का एक पत्ता लेना है जो कि rama tulsi का हो। तो आप अगर डेली भगवान विष्णु के मंदिर में जाकर अगर उनको भोग लगाते हैं तो आने वाले समय में जो आपकी सारी इच्छाएं जो है वह भगवान पूर्ण करेंगे। और जो shyama tulsi है वह कृष्ण जी को प्रिय होने के कारण अगर आप कृष्णा जी के मंदिर में जाकर आप shyama tulsi का अगर उनको भोग लगाते हैं तो आने वाले समय में अगर आपको रिलेशनशिप की प्रॉब्लम आ रही है या आपका सर्कल बहुत ज़्यादा कम है या आपकी किसी से बनती नहीं है, तो अगर आप कृष्णा जी की पूजा करते हैं, उनको नित्य भोग लगाते हैं, तो आने वाले समय में आपको ये सारी दिक्कतें जो है वह दूर हो जाएंगी। अब वास्तु के अकॉर्डिंगली इनकी दिशा क्या होनी चाहिए, किस दिशा में इनको स्थापित करने से जो हम अच्छे रिजल्ट, रिजल्ट जो हैं वह प्राप्त कर सकते हैं। तो rama tulsi को हम घर में स्थापित कर सकते हैं। तो rama tulsi कहाँ पे स्थापित करनी है, तो कुबेर का स्थान जो होता है वह हमारे वास्तु के अकॉर्डिंगली नॉर्थ दिशा में होता है। तो आपने rama tulsi को घर के नॉर्थ में कुबेर के स्थान पर स्थापित करना है, ताकि आने वाले समय में आप धन और धान्य से संपन्न हो और जिस चीज़ की आप कामना करते हैं वह कामना भी आपकी पूर्ण होगी।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।